हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। आज मैं आपको इस वीडियो में secret intraday options trading strategy बताने जा रहा हूं। और ये जो ऑप्शंस TRADING STRATEGY है ये मार्केट के लिक्विडिटी और वॉलेटिलिटी के बेसिस पे है। तो अगर आप मार्केट के लिक्विडिटी और वॉलेटिलिटी को यूज करते हुए ऑप्शंस में intraday trading strategy form करोगे तो वहाँ आपका आपका एक्यूरेसी लेवल काफ़ी इंक्रीज हो जाएगा और आप अपने ट्रेड को प्रॉफिट में आसानी से कन्वर्ट कर सकते हो। तो चलिए देखते हैं कि हमारा secret intraday options trading strategy क्या है based on liquidity and volatility. तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए और देख सकते हैं ये निफ्टी का डेली चार्ट है और ये आपका स्पॉट का चार्ट है। तो इसके बेसिस पे आप निफ्टी और बैंक निफ्टी में ट्रेड कर सकते हैं। स्टॉक्स में ट्रेड करना इसके लिए एडवाइजेबल नहीं है। जो स्ट्रेटजी मैं आपको बताने जा रहा हूं उसके बेसिस पे सिर्फ आप निफ्टी और बैंक निफ्टी के इंट्राडे ऑप्शंस में ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहला काम क्या होगा? सबसे पहला काम होगा हमारा स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन। और उसके लिए हम कहाँ पे आएंगे? उसके लिए हम निफ्टी के स्पॉट के लेवल को देखेंगे और उसके बेसिस पे हम स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन करेंगे और ये हम काफ़ी पहले करेंगे। अब देखिए आज आपका डेट है 27 जुलाई, एक्सपायरी से एक दिन पहले का टाइम है जुलाई मंथ का। अब क्या है, आज मार्केट में वॉलेटिलिटी है। तो सबसे पहले जब मार्केट ओपन हुआ था तो इसके लिए मेक और ब्रेक लेवल कौन सा था? ये था आपका 16,500 और उसके करीब ये कुछ टाइम तक ट्रेड भी किया था। तो हमें पोजीशंस इसी लेवल के आसपास लेना है और आपका मेक और ब्रेक लेवल था 16,500। तो हमें क्या करना है, यहाँ पे 16,500 का कॉल ऑप्शन सेलेक्ट करना है, यानी हमने स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन किया है 16,500 और एट द सेम टाइम यहाँ पे हम 16,500 का पुट ऑप्शंस भी सिलेक्ट करेंगे। तो यानी दोनों हम यहाँ पे एट द मनी लिए हैं और हम उसी लेवल का एट द मनी लेंगे जो कि आपका मेक और ब्रेक लेवल होगा। कल परसों की बात करें तो आपका 16,600 था और आज आपका 16,500 है। अगर आपको ये चीज़ आइडेंटिफाई करने में दिक्कत हो रही है तो यहाँ पे मैं आपको एक शॉर्टकट ट्रिक बताने जा रहा हूँ जहाँ पे आप आसानी से लिक्विडिटी और वॉलेटिलिटी को फाइंड कर सकते हैं। यहाँ पे आपको इन द मनी ऑप्शंस में ट्रेड करना, स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन आपको इन द मनी वाला करना। जैसे अभी मार्केट आपका ट्रेड करा 16,550 के करीब, इससे जस्ट पहले in the money strike price कौन सा होगा? कॉल ऑप्शंस की अगर हम बात करें तो 16,500 का कॉल ऑप्शंस का स्ट्राइक प्राइस आप ले लीजिए। अगर हम पुट ऑप्शंस की बात करें तो इससे जस्ट इन द मनी कौन सा होगा?
16,600। तो यहाँ पे आप चाहो तो 16,600 का पुट ऑप्शंस वाला स्ट्राइक प्राइस सेलेक्ट कर सकते हो, या नहीं तो 16,500 के कॉल ऑप्शंस वाला स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन कर सकते हो। तो इस तरीके से हम यहाँ पे स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन आसानी से कर सकते हैं। और अगर मार्केट आपका इस लेवल के करीब भी रहे तो भी आप इसी तरीके से स्ट्राइक प्राइस का आसानी से सिलेक्शन कर सकते हो। तो उम्मीद करते हैं कि स्ट्राइक प्राइस के सिलेक्शन में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो अब हमने स्ट्राइक प्राइस सेलेक्ट कर लिया। अब हम यहाँ पे उन दोनों स्ट्राइक प्राइस को ओपन करते हैं। तो देखिए यहाँ पे अब हम जुलाई मंथ के एक्सपायरी वाले में आ गए, 16,500 के कॉल ऑप्शंस का स्ट्राइक प्राइस यहाँ पे हमने ओपन कर लिया। अब यहाँ पे आपको कुछ इंडिकेटर्स दिख रहे होंगे, तो हमने कौन-कौन से इंडिकेटर को यूज किया सबसे पहले वो मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ, फिर हमारा सीक्रेट इंट्राडे स्ट्रेटजी क्या है वो आपको समझने में आसानी होगी। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले हम जो इंडिकेटर का इस्तेमाल किए हैं उसमें आता है आपका पहला BBW यानी बॉलिंजर बैंडविड्थ हो गया। आप इसको किसी भी ब्रोकरेज के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में ऐड कर सकते हैं। अगर वहां पे नहीं मिलता तो आप इसको फ्री में भी ट्रेडिंग व्यू के प्लेटफॉर्म पे जाके ऐड कर सकते हैं। वहां पे आपको टेक्निकल्स पे जाना है और आपको BBW type करना, फिर आपको वो इंडिकेटर दिख जाएगा। और दूसरा जो हमने लिया है वो है आपका बॉलिंजर बैंड। तो बॉलिंजर बैंडविड्थ आपका ये नीचे वाला जो रेड कलर का लाइन दिख रहा है ये आपका बॉलिंजर बैंडविड्थ है। और बॉलिंजर बैंड की अगर हम बात करें तो ये जो वाइट और नीचे वाइट और ये येलो लाइन तीनों आपका बॉलिंजर बैंडविड्थ है। ये इसका अपर बैंड है, ये इसका लोअर बैंड है और जो येलो लाइन है ये इसका क्या है, मिड बैंड है। उसके बाद एक और आपको यहाँ पे एक और कलर का लाइन दिख रहा होगा, ये है आपका क्या, 10 डेज का EMA यानी एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज। तो यहाँ पे हमने तीन इंडिकेटर का इस्तेमाल किया। इसके साथ साथ यहाँ पे एक और चेंजेज है, हमने चार्ट पैटर्न जो लिया है वो हमने यहाँ पे लिया है हिकानेशी, यानी यहाँ पे आप हिकानेशी कैंडल लोगे। बस यही चार चीज आपको करना है। जो यहाँ पे फोर्थ चीज हमने किया है वो यहाँ पे हमने कैंडल स्टिक पैटर्न को चेंज किया है। इसके अलावा बाकी आपको और कुछ नहीं करना है। और यहाँ पे अगर हम टाइम फ्रेम की बात कर ले तो इंट्राडे intraday trading जो भी लोग करते हैं वो जनरली 5 मिनट वाला ही टाइम फ्रेम इस्तेमाल करते हैं, इसलिए हमें टाइम फ्रेम पे ज़्यादा फोकस नहीं करना। 5 मिनट या फिर 15 मिनट टाइम फ्रेम कोई भी आप अपने हिसाब से ले सकते हो। तो अब इन सारे इंडिकेटर का काम क्या है वो मैं आपको समझा देना चाहता हूँ। सबसे पहले जो मैं बॉलिंजर बैंडविड्थ की बात करूँ तो ऐसे एरिया को पिक करना जहां पे बॉलिंजर बैंडविड्थ आपका जीरो के करीब रहे। यहाँ पे लेवल्स देख सकते हैं, ऊपर में 1 हाईएस्ट है और नीचे में जीरो लोएस्ट है। तो जब ये बॉलिंजर बैंडविड्थ जीरो के करीब रहे तो उस वाले एरिया को पिक करना है। उसके बाद जो बॉलिंजर बैंड है वो आपका पतला होना चाहिए। यहाँ पे देख सकते हैं बॉलिंजर बैंड काफ़ी पतला है, यानी इसका जो रेंज है वो काफ़ी नैरो होना चाहिए। पहला पॉइंट आपको ये फाइंड करना, दूसरा पॉइंट हो गया बॉलिंजर बैंड का। तीसरा पॉइंट हमारा क्या है, एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज। ये हमें क्या बताएगा? ये हमें बताएगा कि कब हमें एंट्री लेना है, चाहे एंट्री कॉल ऑप्शंस बाय करने का या फिर पुट ऑप्शंस बाय करने, कुछ भी हो, हमें एंट्री ये बताएगा। फिर हमारा स्टॉप लॉस कैंडलस्टिक पैटर्न के बेसिस पे लेंगे, उस पैटर्न में जो भी लोएस्ट पॉइंट होगा उसके बेसिस पे हम स्टॉप लॉस लेंगे और जो भी स्विंग हाई या स्विंग लो होगा वो हमारा टारगेट प्राइस बन जाएगा। तो अब देखिए ये हमें कहाँ पे चाहिए था, ये हमें लोएस्ट लेवल पे चाहिए था और अभी क्या ये लोएस्ट लेवल पे है? अभी ये आपका लोएस्ट लेवल पे नहीं है, तो अभी हम इस पर्टिकुलर स्ट्राइक प्राइस के ऑप्शंस में ट्रेड नहीं एग्जीक्यूट करेंगे। जो हमारा सीक्रेट intraday trading strategy है वो यहाँ पे अप्लाई नहीं होगा। वो अप्लाई कब होगा? वो अप्लाई होगा एक दो दिन पहले। कल ही आपका पूरे क्राइटेरिया को सेटिस्फाई कर रहा था और परसों भी ये क्राइटेरिया को काफ़ी हद तक सेटिस्फाई किया। तो यहाँ पे हमें इस स्ट्रेटजी को समझने के लिए थोड़ा सा पीछे जाना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम पीछे चलते हैं। तो जब आप पीछे आओगे तो उसके लिए वापस से मैं आपको निफ्टी के डेली चार्ट पे ले जाना चाहूँगा। तो अभी आपका 16,500 मेक और ब्रेक लेवल है, लेकिन एक दो दिन पहले अगर हम बात करें, कल की बात कर लें, तो कल जो आपका मेक और ब्रेक लेवल था वो था आपका 16,600। तो अगर हम कल ट्रेड करते यानी 26 जुलाई 2022 को अगर हम ट्रेड करते तो यहाँ पे हम क्या सिलेक्ट करते हैं, 16,600 स्ट्राइक प्राइस का कॉल ऑप्शंस और 16,600 स्ट्राइक प्राइस का पुट ऑप्शंस यहाँ पे हम सिलेक्ट करते हैं। तो चलिए अब हम थोड़ा पीछे चलते हैं और इन दोनों स्ट्राइक प्राइस को सिलेक्ट करते हुए हम इस सीक्रेट intraday trading strategy को समझते हैं। तो यहाँ पे हम इसको क्लियर कर देते हैं। अब हम जो आ गए हैं देख सकते हैं 16,600 के कॉल ऑप्शंस के स्ट्राइक प्राइस पे, और यहाँ पे भी देख सकते हैं अभी ये हमारे ट्रेड करने लायक नहीं है, यानी जो हमारा कंडीशन था उस कंडीशन को ये सेटिस्फाई नहीं कर रहा। सेटिस्फाई कहाँ पे कर रहा था? यहाँ पे सेटिस्फाई कर रहा था। अब देखिए यहाँ पे क्या हुआ, आपका बॉलिंजर बैंड भी काफ़ी नैरो हुआ, ये भी काफ़ी आपका पतला हुआ इस पार्टिकुलर लेवल पे। तो पहले कंडीशन को यहाँ पे इसने सेटिस्फाई कर दिया, दूसरे कंडीशन को भी यहाँ पे इसने काफ़ी हद तक सेटिस्फाई कर दिया है। उसके बाद तीसरा कंडीशन क्या होता है, हमें यहाँ पे अब ट्रेड एग्जीक्यूट करना है, यानी एंट्री लेना है। एंट्री हमें कौन बताएगा? एंट्री हमें बताएगा एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज, जो कि है आपका 10 डेज का, वो हमें बताएगा एंट्री कब लेना है। अब जब प्राइस आपका एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को ब्रेक करके ऊपर जाए तो हमें क्या लेना, वहां पे बाई साइड की तरफ एंट्री लेना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं वापस से बता देता हूँ। यहाँ पे देखिए ये क्या किया है, ये एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के लाइन को ब्रेक करके नीचे आया। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ जाएंगे। जो भी लोग कॉल ऑप्शन सेल करते हैं यहाँ पे सेल कर सकते हैं, या नहीं तो वो वापस से पुट ऑप्शंस में जाके पुट ऑप्शंस को बाई कर सकते हैं। इसके कोरस्पॉन्डिंग वो काम भी किया जा सकता है।
उसके बाद देखिए यहाँ पे क्या किया इसने, 10 डेज एक्सपोनेंशियल moving average को ब्रेक करके ऊपर निकला। तो इस सिचुएशन में क्या करेंगे, हम कॉल ऑप्शंस बाइंग करना प्रेफर करेंगे। तो ये कब करना, यहाँ पे आपको क्लैरिटी के साथ समझ में आ गया। अब यहाँ पे देखिए हमें एंट्री कहाँ पे लेना, थोड़ा सा मैं इसको जूम कर देता हूँ ताकि यहाँ पे आपको क्लैरिटी के साथ दिख जाए कि एग्जैक्ट कौन सा लेवल होगा जहाँ पे हमें एंट्री लेना है। अब आपको थोड़ा क्लियर दिख रहा होगा। तो अब देखिए एग्जैक्ट ये आपका क्रॉस कहाँ पे किया है, देख सकते हैं इसी लेवल के आसपास क्या किया है, ये इसको क्रॉस करके ऊपर निकला है। और इस लेवल की अगर हम बात करें तो लगभग ये आपका लेवल है 62 के करीब। यहाँ पे आप चेक भी कर सकते हैं, देख सकते हैं ये आपका 61, 68 यानी 62 के करीब यहाँ पे हम क्या करेंगे, बाई करेंगे 16,600 के कॉल ऑप्शंस को। उसके बाद हम यहाँ पे क्या करेंगे, प्रीवियस स्विंग हाई जो भी होगा वो हमारा टारगेट प्राइस बन जाएगा और स्टॉप लॉस क्या बनेगा, इस पैटर्न का लोएस्ट पॉइंट ये है तो ये हमारा एसएल बन जाएगा। उसके बाद प्राइस स्लाइटली नीचे आया लेकिन एसएल को हिट नहीं किया, फिर प्राइस ऊपर गया और ऊपर ये कहाँ तक गया, ऑल द वे ये आपका 76 के लेवल तक गया, यानी यहाँ से हमें 14 पॉइंट का प्रॉफिट मिलता हुआ दिखा अगर हम इसके हाई को कंसीडर करें। नहीं तो इसके बाद प्राइस आपका नीचे आना स्टार्ट हो गया और जैसे ही 10 डेज एक्सपोनेंशियल moving average को ब्रेक करके प्राइस नीचे आएगा, हम क्या करेंगे, हम यहीं पे अपने पोजीशन से एग्जिट हो लेंगे। यानी हमने 62 पे बाई किया था और सिचुएशन को देखते हुए यहाँ पे हम 68 पे क्या करेंगे, एग्जिट हो लेंगे। अगर आप यहाँ पे थोड़ा सा लेट होते हैं तो क्या होगा, नेक्स्ट कैंडल आपका वापस से कहाँ पे आया, 62 के करीब आया, यानी आपको वापस से 62 पे ही क्या करना पड़ेगा, एग्जिट करना पड़ेगा, कॉस्ट टू कॉस्ट आपको एग्जिट करना पड़ेगा। तो जो लोग ज़्यादा एक्टिव रहेंगे वो 5-6 पॉइंट का प्रॉफिट यहाँ पे बना सकते हैं, जो लोग थोड़ा सा लेट करेंगे उनको कॉस्ट टू कॉस्ट एग्जिट करना पड़ जाएगा, यानी यहाँ पे एनी how लॉस नहीं उठाना पड़ेगा। उसके बाद नेक्स्ट ट्रेड हमें कब लेना, यहीं पे देख सकते हैं हमें ये ट्रेड हटा के एट द सेम टाइम दूसरा ट्रेड भी एग्जीक्यूट करना। दूसरा ट्रेड क्या करना है, यहाँ पे हमें सेल साइड की तरफ जाना एट द सेम लेवल, यानी यहाँ पे हमें 64 के करीब या नहीं तो 62 के करीब यहाँ पे आप सेल साइड की तरफ जा सकते हो। कॉल ऑप्शंस को यहाँ पे आप चाहो तो सेल कर सकते हो। एक ये ट्रेड हो जाएगा। दूसरा, जिनके पास उतना सफिशिएंट मनी नहीं है वो क्या कर सकते हैं, यहाँ से जस्ट हम क्या करेंगे, पुट साइड की तरफ स्विच करेंगे और वहां पे देखेंगे कंडीशन सेटिस्फाई होगा तो हम इसके कॉरस्पॉन्डिंग पुट ऑप्शंस को बाई कर सकते हैं। वो भी वहां पे हम चल के समझ लेते हैं ताकि ये कॉन्सेप्ट आपको आसानी से समझ में आ जाए। अब यहाँ पे भी देखिए सेम सिचुएशन है, इसको भी थोड़ा सा हम एडजस्ट कर लेते हैं ताकि आपको क्लैरिटी के साथ ये चीज़ दिख जाए। अब यहाँ पे हम टाइम फ्रेम देख लेते हैं कि किस टाइम में हुआ था, हमें सेल करना था। यहाँ पे देख सकते हैं ये जो टाइम है लगभग आपका 140 के करीब है, तो यहाँ पे 140 के करीब ही हम पोजीशंस लेंगे और ये जो ट्रेड है इसके आसपास देख सकते हैं। और यहाँ पे भी देखिए एग्जैक्ट दोनों कितना मैच कर रहा है। वहाँ पे क्या हुआ, Ten days exponential moving average को प्राइस ब्रेक करके नीचे आया और यहाँ पे इसी time ten days exponential moving average को प्राइस ब्रेक करके ऊपर गया। यानी यहाँ पे जो हम बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे, मैं लेवल्स देखना चाहूँगा किस लेवल पे 115 के करीब, यानी यहाँ पे जो हम बाई करेंगे वो 115 के करीब बाई करेंगे। और इस स्ट्रेटजी में सबसे खासियत क्या है कि हमें स्ट्राइक प्राइस के अंदर जाके ही सारा ट्रेड लेना, हमें स्पॉट लेवल को उसके बाद नहीं देखना, सिर्फ स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन करना, उसके बाद हम स्ट्राइक प्राइस के चार्ट को ओपन करेंगे और इसी के बेसिस पे ट्रेड लेना। बाकी समय क्या होता है, हमें बार बार स्पॉट लेवल देखना होता है, स्पॉट लेवल के बेसिस पे हमें स्टॉप लॉस लगाना होता है, टारगेट प्राइस उसी के बेसिस पे सेट करना होता है। वो थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है, लेकिन अगर आप सब कुछ इसी के अंदर करना पड़े तो बहुत आसान हो जाता है। इसके बाद प्रीवियस स्विंग हाई क्या था, प्रीवियस स्विंग हाई मेरा ये था और ये लेवल की अगर हम बात करें तो लगभग आपका बनता है 150 के करीब। तो यहाँ पे आप 115 पे बाई किया और पहला टारगेट प्राइस बन गया आपका 35 पॉइंट का। 35 पॉइंट का प्रॉफिट छोटा मोटा प्रॉफिट नहीं होता। इसके बाद नेक्स्ट टारगेट प्राइस आप और ऊपर रख सकते हैं, यानी तो आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस को यूज करते हुए और ज़्यादा ऊपर जा सकते हैं। और यहाँ से प्राइस ऑल द वे आपका कहाँ तक गया है, 180 के लेवल तक आपका ऑल द वे प्राइस गया है। यानी लगभग यहाँ से अगर हम हाई की बात करें तो 65 पॉइंट का प्रॉफिट मिला है। 65 पॉइंट छोड़ दीजिए, लगभग आप 35-40 पॉइंट का प्रॉफिट यहाँ से आसानी से बना सकते हैं। और वहाँ पे आपको जो थोड़ा बहुत कॉस्ट गया होगा तो ओवरऑल आप 30 पॉइंट के प्रॉफिट में रख सकते हैं। 30 पॉइंट इंटू सेवेंटी कर दीजिए तो आपका रियल टर्म्स में प्रॉफिट मिलता हुआ दिखेगा। और ऑप्शंस बाई करते हैं तो आपका बजट भी कम रहता है। बजट की बात करें तो लगभग आप सिर्फ कुछ मिनटों में जो भी अमाउंट आपने किया उसका 50% या नहीं तो 100% तक का आप कैपिटल यहाँ पे निकाल सकते हैं एज अ रिटर्न। तो देखा कितना आसान और सिंपल TRADING STRATEGY था। और यहाँ पे हमने क्या यूज किया, यहाँ पे हमने वॉलेटिलिटी को यूज किया और मार्केट में लिक्विडिटी कब आएगा उसको हमने प्रेडिक्ट करते हुए ट्रेड लिया। जब भी ये आपका लोअर लेवल के करीब आएगा तो समझ लीजिए कि आगे आने वाले टाइम में मार्केट में वॉलेटिलिटी इंक्रीज होगा और मार्केट में लिक्विडिटी आएगा, जिसके कारण से आपको मोमेंटम आइडेंटिफाई करने में आसान होगा। और यहाँ पे आप बहुत कम टाइम के लिए एंट्री कर रहे हो। अगर हम सिर्फ फर्स्ट टारगेट प्राइस की बात करें तो आपका ये 5 मिनट वाला टाइम फ्रेम है, 5, 10, 15, 20, सिर्फ 20 मिनट में आपको ये प्रॉफिट बना के दे दिया। और आप यहाँ पे लंबे टारगेट प्राइस के लिए वेट करोगे तो आसानी से देख सकते हो इस दिन मेरा डे खत्म हुआ है और इसी दिन ये लगभग आपका 170 करीब टच किया। यानी आप क्लोजिंग के टाइम में भी अच्छा खासा प्रॉफिट बना के निकाल सकते हो अगर आप इसके बेसिस पे इंट्राडे ट्रेड करते हो तो। तो यहाँ पे क्लैरिटी के साथ आपको ये चीज़ समझ में आ गया होगा। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। अगर इससे रिलेटेड कुछ भी डाउट या फिर कंफ्यूजन है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, उसके रिगार्डिंग आपको प्रॉपर आंसर मिलेगा। सो वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब भी करें, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि इस तरह के जब भी हम स्ट्रेटजी आपके लिए लाएं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और आप वीडियो को मिस ना करें। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।